Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। फ्री टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो ये है NCERT geography class seventh की। इससे पहले कई सारी वीडियोस गाइस इसके आ चुकी हैं, तो आप उसको जरूर देख लीजिएगा। क्लास सिक्स की ज्योग्राफी भी कवर कर दी गई है एनसीईआरटी, वो भी देख लीजिएगा। सीरियल वाइज अगर आप सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक की एनसीईआरटी कर लेंगे कवर, तो उससे आपकी ज्योग्राफी बहुत अच्छी हो जाएगी। गाइस बताना चाहूँगा, अगर आपने Lers crack it with Abhishek Gupta का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और Lers crack it with Abhishek Gupta का फ्री टेलीग्राम चैनल भी है, तो इसको जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। साथ साथ बताना चाहूँगा कि एफ आर ओ Mains के लिए Test Series चल रही है गाइस, और आर ओ आर ओ सचिवालय की कंप्लीट प्रिपरेशन चल रही है, उसकी पूरी प्रिपरेशन चल रही है। अगर आपने इसको ज्वाइन कर लिया तो Uttarakhand में आगामी जितनी परीक्षाएं हैं सभी की तैयारी आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी। डेली current affairs की पीडीएफ आप ले सकते हैं और daily M C Q test practice चल रही है। इन सबको ज्वाइन करने के लिए आप seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। तो इससे पहले हमने चैप्टर फर्स्ट और चैप्टर सेकंड हमने कवर कर लिया है। इसमें आज स्टार्ट करना है हमें चैप्टर थर्ड से। तो चैप्टर थर्ड देखते हैं। तो चैप्टर थर्ड है आर चेंजिंग अर्थ, यानी कि जो हमारी धरती बदल रही है तो उसको देखते हैं। तो सबसे पहले आता है कि लिथोस्फेयर, यानी कि वो सरफेस जिसके ऊपर हम खड़े होते हैं उसको लिथोस्फेयर कहा जाता है। इस ब्रोकन यानी कि स्थलमंडल कहा जाता है बेसिकली इसको। Is broken into a number of plates known as the lithospheric plates या टेक्टोनिक प्लेट्स भी इनको कहते हैं। तो जो एक लिथोस्फेयर है वो हमको नहीं दिखेगा, आपको ये हमको ऐसे सतह को देख के हम इनको नहीं दिखेगा, ये ज़मीन के कुछ अंदर होती हैं और माना जाता है कि कुछ बड़ी-बड़ी प्लेट्स हैं, इरेगुलर शेप की हैं, कोई रेगुलर ऐसा नहीं है कि वो ऐसी कुछ ऐसी प्लेट नहीं है जिसमें हम खाना खाते हैं गोल प्लेट होगी, ऐसा नहीं होती। ये इरेगुलर शेप की प्लेट्स होती हैं जो धरती के अंदर हैं और ये निरंतर चलती रहती हैं, मूव करती रहती हैं। These plates move around very slowly. अब ये चलती रहती हैं बहुत धीरे धीमे धीमे, just a few millimetres each year, एक साल के अंदर कुछ ही मिलीमीटर, दो मिलीमीटर, पाँच मिलीमीटर ही ट्रैवल करती है। This is because of the movement of the molten magma inside the earth. तो आप कुछ इस तरह से मानिए कि मान लेते हैं ये धरती है, अगर ये धरती है और नीचे से मैग्मा निकल रहा है, मान लेते हैं नीचे से मैग्मा निकल रहा है, तो वो क्या करेगा, वो मैग्मा यहाँ जाएगा और यहाँ के बाद जो तरंगे होंगी, जिसको हम संवहन तरंगे या कन्वेक्शन करंट्स कहते हैं, वो इसको यहाँ से टकराने के बाद वो इसको इधर धकेलेगी, ये इसको इधर धकेलेगी। तो यानी कि जब वो इधर जाना शुरू कर देगा और ये इधर जाना शुरू कर देगा, तो अब यहाँ से प्लेट की परत क्या होती चली जाएगी, पतली होती चली जाएगी और एक, एक टाइम ऐसा आएगा कि ये टूट जाएगी और ये इधर मूव करना शुरू कर देगा, ये वाला हिस्सा, और ये वाला हिस्सा इधर मूव करना शुरू कर देगा। तो जो मोल्टन मैग्मा है धरती के अंदर वो एक सर्कुलर मैनर में, और ये वो सर्कुलर मैनर है जिसमें वो चलता रहता है।
The molten magma inside the earth moves in a circular manner. तो लिथोस्फेरिक प्लेट्स क्या हैं, जो अर्थ की क्रस्ट है consist of several large and some small, है ना, कुछ तो बड़ी होती हैं, कुछ छोटी होती हैं, रिजिड होती हैं यानी कि बहुत ठोस होती हैं, और इर्रेगुलर शेप की प्लेट्स होती हैं जिनको स्लैब कहा जाता है, जिसके ऊपर या तो महाद्वीप होते हैं या महासागर होते हैं, यानी कॉन्टिनेंट्स होते हैं या फिर ओशंस होते हैं। The movement of these plates causes changes on the surface of the earth. तो इन्हीं प्लेटों का मूवमेंट की वजह से धरती की सतह पर चेंजेस आते हैं। The earth movements are divided on the basis of the forces which cause them. तो जो मूवमेंट है अर्थ का वो उस, उन फोर्सेस की वजह से होता है जिसके ऊपर वो होती हैं। The forces which act in the interior. अब देखिए दो तरह की फोर्स होती हैं, जो एक तो धरती के अंदर फोर्स काम करती है, एक धरती की बाहर सतह पे काम करती है। तो जो अंदर काम करती है उसको हम अंतर्जात बल या एंडोजेनिक फोर्सेस कहा जाता है, और जो बाहर काम करते हैं उसको बहिर्जात बल या, अ, एक्सोजेनिक फोर्सेस का कहते हैं। The forces which act in the interior of the earth are called as endogenic forces. और वो फोर्सेस जो सरफेस पे काम करती हैं धरती के, यानी कि बाहर की तरह सतह पे काम करती हैं, उनको एक्सोजेनिक फोर्सेस कहा जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मान लेते हैं कि दो फिगर दिखाई गई हैं, दोनों English हिंदी दोनों में है। अगर हम इनको देखें तो अगर आप इनको देखें कि ये अर्थ मूवमेंट यानी कि पृथ्वी की अगर हम गतियों की बात करें तो एंडोजेनिक फोर्सेस होती हैं जो आपकी अंतर्जनित बल है, और जो एक्सोजेनिक फोर्सेस होती हैं वो होती हैं जो बहिर्जनित बल हैं। तो एंडोजेनिक फोर्सेस क्या हो सकती हैं? एंडोजेनिक फोर्सेस होती हैं जैसे कि सडन फोर्स, कोई अचानक से कोई आकस्मिक बल आता है। जैसे आकस्मिक बल कैसा होता है, एक तो सडन फोर्सेस होती हैं और एक डायास्ट्रॉफिक फोर्सेस होती हैं, यानी कि पटल विरूपण बल इनको कहते हैं। तो अब एंडोजेनिक फोर्स यानी कि ये धरती के अंदर से आती हैं। तो धरती के अंदर से कौन-कौन से तरह की फोर्स आ सकती हैं, हम किस किस तरह की आ सकती हैं? दो तरह की होती हैं, एक सडन फोर्सेस होती हैं और एक डायास्ट्रॉफिक होती हैं, यानी कि आकस्मिक होती है और पटल विरूपण होती है। तो सडन फोर्सेस में तीन तरह के हो सकते हैं, या तो भूकंप आ जाए, वोल्केनो आ जाए, वहाँ पे लावा फट जाए या वोल्केनो फट जाए, और लैंडस्लाइड आ जाए, यानी कि जो ज़मीन है वो खिसक जाए, लैंडस्लाइड हो गई वहाँ पे। तो ये तीन चीज़ें ऐसी हैं, तीनों चीज़ें बाहर के फोर्स के वजह से नहीं होता, ज़मीन के अंदर की बल की वजह से, ज़मीन के अंदर की फोर्स की वजह से ही होता है। उसके बाद डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस होती है बिल्डिंग माउंटेन्स वाली, यानी कि जिसके वजह से माउंटेन्स बनती हैं, हिमालयाज़ बना, एंडीज़ पर्वत बना, तो ये जो माउंटेन्स बनते हैं ये जिन फोर्सेस की वजह से बनते हैं उनको डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस कहा जाता है। इसी प्रकार से फिर एक्सोजेनिक फोर्सेस होती हैं। अब देखिए आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, एंडोजेनिक फोर्सेस के वजह से कोई चीज़ का निर्माण होता है, है ना। अगर हम वोल्केनो से देखें, वोल्केनो से एक वोल्केनिक पर्वत का निर्माण हो जाएगा, लैंडस्लाइड से कहीं से पहाड़ कटेगा तो दूसरी जगह मिट्टी, अ, सेटल डाउन हो जाएगी। लेकिन जो एक्सोजेनिक फोर्सेस होती है वहाँ पे आप देखेंगे जो बह-, अ, जो बहिर्जनित बल है उसके वजह से क्या होगा, अपरदन होगा और निक्षेपण होगा, यानी कि इरोजन होगा और डिपोजिशन होगा। इरोजन होगा यानी चीज़ों के वहाँ से अपरदन होगा, चीज़ें वहाँ से कटेंगी और कटकर कहीं और जाकर डिपॉजिट हो जाएंगी, यानी कि निक्षेपण हो जाएगा।
तो जैसे कि नदियाँ हैं, है ना, उसके बाद नदी या बहता जल कहते हैं, फिर पानी है या हवा है, सी वेव्स हैं, ग्लेशियर्स हैं, तो यानी कि हिमनद है, समुद्री तरंगे हैं। तो ये सब क्या करती हैं, ये ज़मीन को या तो इरोड करती हैं, काटती हैं, और उसके बाद उस चीज़ को यानी जो वहाँ से रेत, मिट्टी, बालू, पत्थर जो भी चीज़ काटी है उसको किसी दूसरी जगह पे जाके उसको डिपॉजिट कर देते हैं। तो endogenic forces sometimes produce sudden movements. तो एंडोजेनिक फोर्सेस की वजह से कभी-कभी ऐसा होता है कि सडन एकदम मूवमेंट्स आते हैं, and at other times produce slow movements. तो कभी तो सडन मूवमेंट्स आते हैं और कभी स्लो मूवमेंट्स आते हैं। तो सडन मूवमेंट कौन-कौन से होते हैं, जैसे हमने डिस्कस कर लिया, जैसे कि भूकंप है, है ना, वोल्केनो है, और ये इसके वजह से मास डिस्ट्रक्शन भी होता है, बहुत ज़्यादा नुकसान भी होता है धरती की सतह पे। अब वोल्केनो, वोल्केनो क्या है? वोल्केनो एक वेंट है या ओपनिंग है धरती के क्रस्ट में, through which molten material erupts suddenly. तो एक ओपनिंग होती है धरती के अंदर से, जिससे कि क्या होता है कि बाहर जो धरती के अंदर जो चीज़ें थी, मोल्टन जो मैग्मा था, वो बाहर निकल कर आ जाता है। तो ये कुछ एक आप देख सकते हैं कि ये एक वोल्केनो है, यानी कि ज्वालामुखी है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये धरती के अंदर लाल कलर का मैग्मा चैम्बर है, जहाँ पे मैग्मा है, ये मेंटल है और ये क्रस्ट है। क्रस्ट के नीचे मेंटल, यानी कि जो आपको मैग्मा का चैम्बर मिलेगा वो क्रस्ट से नीचे मेंटल में, जहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर रहता है। जब हम आगे बढ़ेंगे इसको हम बोलते हैं एस्थेनोस्फेयर, जहाँ पे प्रक्रिया होती है मैग्मा बनने की। तो जब वोल्केनो फटता है तो क्या होता है कि यहाँ से मैग्मा चैम्बर में से उसको बल मिलता है, प्रेशर मिलता है, और ये ऐसे ऊपर जाके मैग्मा फटता है, और यहाँ पे क्रेटर का मुंह होता है। तो क्रेटर का जो वेंट है वहाँ से क्या होगा कि वो वेंट से जो क्रेटर का माउथ है वहाँ से वो लावा बाहर निकलेगा। अंदर मैग्मा होता है, जब बाहर निकल जाता है तो बाहर निकल के लावा बन जाता है, और अंदर जो होता है वो मैग्मा का कोस्ट है। तो बस अब यहाँ से आप ये समझ सकते हैं कि अगर एक वोल्केनो के अंदर ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक ही वेंट हो, एक ही क्रेटर हो, अलग-अलग जगह से भी क्रेटर हो सकते हैं, अलग-अलग जगहों से भी जो मैग्मा है वो बाहर निकल सकता है। When the lithospheric plates move the surface of the earth vibrate. तो जब भी लिथोस्फेरिक प्लेट मूव करती है, चलती है, तो धरती वाइब्रेट करती है, यानी कि हम उसको अर्थक्वेक कहते हैं कि भूकंप आ रहा है। The vibrations can travel all around the earth, these vibrations are called भूकंप या earthquakes. The place in the crust where the movement starts is called the focus. अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, सवाल पूछे जाते हैं आपसे कि मान लेते हैं ये धरती का सतह है जहाँ पे इंसान खड़े होते हैं, ये ग्राउंड लेवल है। अब धरती के अंदर क्रस्ट आ रहा है, फिर मेंटल आ रहा है, फिर कोर आ रहा है, हम समझ रहे हैं इस तरह से। तो मान लेते हैं यहाँ पे आपके भूकंप आया, तो ये जो भूकंप आता है, यानी कि जहाँ पे भूकंप ज़मीन के अंदर, क्योंकि ज़मीन के अंदर अगर प्लेटें मूव कर रही हैं तभी भूकंप आएगा, तो ज़मीन के जितनी गहराई के अंदर जाके, पचास किलोमीटर नीचे जाके, सौ किलोमीटर नीचे जाके, जहाँ पर भी वो प्लेटें मूव करी हैं वहीं पे भूकंप आएगा। तो जहाँ पर प्लेटो ने मूव किया और जहाँ पे भूकंप आया उस जगह को हम क्या बोलते हैं, उस जगह को हम बोलते हैं focus, F O C U S, यानी कि उसको हम फोकस बोलते हैं। और place on surface above the focus is called the epicentre. और इस फोकस के ठीक ऊपर सतह पे जो हमें सतह मिलती है, सतह पे जो हमें पॉइंट मिलता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम एपिसेंटर बोलते हैं, यानी कि ऊपरी केंद्र कहते हैं। तो बस आपको इतना ध्यान रखना है कि ज़मीन के अंदर जो होता है वो फोकस होता है और फोकस के जस्ट ऊपर धरती के सतह पे जो हमें पॉइंट मिलता है वो एपिसेंटर होता है। एपिसेंटर वो जगह होती है जहाँ पे सबसे ज़्यादा नुकसान होता है। अगर भूकंप आया तो आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा नुकसान कहाँ होगा, सबसे ज़्यादा नुकसान होगा एपिसेंटर पे। और धीरे धीरे जैसे जैसे आप इस एपिसेंटर से दूर जाते चले जाएंगे वैसे वैसे जो नुकसान की मात्रा है, नुकसान की इंटेंसिटी है, वो कुछ ना कुछ कम होती चली जाएगी। तो सबसे ज़्यादा नुकसान कहाँ होगा, सबसे ज़्यादा नुकसान होगा आपका एपिसेंटर पे। The place in the crust where the movement starts is called the focus. The place on the surface above the focus is called the epicentre. Vibration travel करती हैं outwards from this epicentre as waves. तो वेव्स के रूप में वाइब्रेशन जो है बाहर की तरफ मूव करती हैं। ग्रेटेस्ट डैमेज कहाँ पे होता है, जो भी पर्सन या जो भी चीज़ एपिसेंटर के क्लोजेस्ट होगी, जितना भी आप एपिसेंटर के पास होंगे नुकसान उतना ज़्यादा होगा। And the strength of the earthquake decreases away from the centre. और जैसे जैसे आप एपिसेंटर से दूर चले जाते चले जाएंगे वैसे वैसे जो अर्थक्वेक की जो इंटेंसिटी है, अर्थक्वेक की जो पावर है, वो कम होती चली जाएगी। तो तीन तरह की वेव्स होती हैं जो अर्थक्वेक के टाइम पे ट्रैवल करती हैं। एक होती है पी वेव्स जिसको लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं, एक होती है एस वेव्स जिसको ट्रांसवर्स वेव्स कहते हैं, और एक होती है एल वेव्स जिसको कि सरफेस वेव्स कहते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अर्थक्वेक का ओरिजिन कहाँ पे होता है। तो जहाँ पे अर्थक्वेक का ओरिजिन होता है उस पॉइंट को फोकस कहते हैं। ज़मीन पे इस फोकस के ठीक ऊपर वाले पॉइंट को एपिसेंटर कहा जाता है। ये प्लेट की बाउंड्री थी और ये सीस्मिक वेव्स हैं जो सभी दिशाओं में जा रही हैं। तो although earthquakes can not be predicted, the impact can certainly be minimised if we are prepared beforehand. अब देखिए ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अर्थक्वेक का हम पता नहीं लगा सकते, प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। कई सारे एक्सपेरिमेंट्स किए जा रहे हैं, तकनीकें लगाई जा रही हैं, बनाई जा रही हैं, जिससे हमको समझ में आ सके या हमें पता चल सके कि अर्थक्वेक कब आ रहा है। लेकिन अभी भी हम इतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुए हैं जिस तरह से हम वेदर की फॉरकास्टिंग कर देते हैं कि भाई दो घंटे बाद, चार घंटे बाद बारिश होगी, या आज के दिन बारिश है और कल के दिन बारिश नहीं है। जिस तरह से हम ये प्रेडिक्शंस कर सकते हैं, हम अर्थक्वेक का प्रेडिक्शन नहीं कर पाते कि अब अर्थक्वेक आएगा या कब आएगा, ऐसा हम अभी नहीं बता पाते। Some common earthquake predictions method adopted locally by people include. देखिए ऐसे कोई नहीं है कि हम बता सकें कि अर्थक्वेक आ रहा है या कब आएगा, मैनुअली नहीं बता सकते, लेकिन प्रकृति को समझ के हम समझ सकते हैं, थोड़ा बहुत समझ सकते हैं कि अर्थक्वेक आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो इसमें क्या होगा कि अगर हम एनिमल्स का बिहेवियर अगर हम पढ़ना शुरू कर दें तो हमें समझ में आ जाएगा कि अर्थक्वेक आ रहा है। कि अगर आप देखोगे कि जो फिश होती हैं पॉन्ड्स में वो एजिटेट हो जाती हैं, यानी कि वो उत्तेजित हो जाएंगी, और स्नेक्स जो हैं वो धरती के अंदर से के अंदर से जो छुपे रहते हैं वो निकल के आ जाएंगे। जब वो सतह पे आ जाएंगे और तेज़ी से सारे सांप अगर निकल के आ जाएं तो आप समझ लीजिए कि वहाँ पे भूकंप आने वाला है।
An earthquake is measured with a machine called a seismograph. तो सीस्मोग्राफ से सभी अर्थक्वेक नापे जाते हैं। Magnitude of the earthquake is measured on the Richter scale. Richter scale पे मैग्नीट्यूड को नापा जाता है। अर्थक्वेक जो है दो या दो से लेस का वो आपको कभी महसूस होगा, अगर दो की इंटेंसिटी माने कि जो रिएक्टर स्केल पे अलग अलग यूनिट्स होती हैं उसमें सर हम कहें कि दो रिएक्टर स्केल का अगर भूकंप है तो वो मुश्किल ही है कि वो आपको महसूस होता है, है ना, वो बहुत कम महसूस होता है। उससे ऊपर के जो भूकंप आते हैं वो धीरे धीरे महसूस होने में शुरू हो जाते हैं। An earthquake over five can cause damage from things falling. अब पाँच का अर्थक्वेक अगर आता है, पाँच मैग्नीट्यूड का, इसका मतलब ये है कि कई सारी चीज़ें डैमेज हो जाएंगी। और अगर छः या छः से ऊपर का अगर आता है तो उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हम अर्थक्वेक कहते हैं। और सात से ऊपर का अगर अर्थक्वेक आ गया तो आप समझ लीजिए ये मेजर अर्थक्वेक है, यानी कि वहाँ पे जिस जगह पे ये अर्थक्वेक आया है वहाँ पे बहुत ज़बरदस्त तरीके से नुकसान होगा, वहाँ पे बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है। तो अगर हम छब्बीस, अ, जनवरी की बात करें, छब्बीस जनवरी दो हज़ार एक को सिक्स पॉइंट नाइन स्केल का भूकंप आया था भुज में, जो कि गुजरात का एक शहर था। तो भुज टाउन में बहुत ज़बरदस्त अर्थक्वेक आया, जिसके वजह से वहाँ पे बहुत तबाही मची और काफ़ी लोगों की जान चली गई। नेक्स्ट आता है फिर मेजर लैंडफॉर्म्स। तो यानी कि, अ, प्रमुख भूमि रूप अगर हम देखें तो लैंडस्केप जो, अ, कॉन्टिन्यूसली जो वॉर्न अवे होते हैं, यानी देखिए इसको समझिए, मान लेते कोई लैंडस्केप है यानी कि भू आकृति है, उसके ऊपर दो चीज़ें होंगी, या तो लगातार वो जब उसके ऊपर सूरज की रोशनी पड़ेगी, पानी पड़ेगा, बरसात का हवा चलेगी, तो वो वेदर हो, उसकी वेदरिंग होगी और उसका इरोजन होगा। तो वेदरिंग का मतलब होता है अपक्षय और इरोजन का मतलब होता है अपरदन। तो अपक्षय और अपरदन ये दोनों चीज़ें उसकी लगातार होती रहेंगी। वो टूटता रहेगा पहले और फिर बिल्कुल चूरा होकर बहता रहेगा, चाहे वो पानी के साथ बह जाए और चाहे वो किसके साथ बहे, चाहे वो हवा के साथ बह जाए। Weathering is the breaking up of the rocks on the earth surface. अगर धरती के सतह पे जब रॉक्स यानी कि जो बड़ी-बड़ी चट्टानें हैं वो टुकड़ों में टूटती हैं, उसको हम वेदरिंग बोलते हैं। और इरोजन का मतलब ये होता है कि वो जो लैंडस्केप था वहाँ से बिल्कुल छोटे-छोटे कण करके अगर आपने उसको बिल्कुल ही वहाँ से हटा दिया, चीज़ अगर कोई बहुत बड़ा पहाड़ था, बहुत बड़ा पत्थर था, अगर वो बिल्कुल ही वहाँ से ख़त्म हो जाए और वहाँ से बह जाए, चाहे पानी के द्वारा बहे और चाहे हवा के द्वारा बहे, तो उसको हम क्या बोलेंगे, इरोजन बोलेंगे। तो erosion is the wearing away of the landscape by different agents, जैसे कि पानी, हवा या बर्फ़। The eroded material is carried away और transported by water, wind etcetera and eventually deposited. तो पहले इरोडेड मटीरियल तो ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, चाहे पानी के थ्रू हो चाहे हवा के थ्रू हो, और बाद में कहीं ना कहीं जाके वो डिपॉजिट हो जाएगा। This process of erosion and deposition create different landforms on the surface of the earth. और यही जो तरीका है, यही जो प्रोसेस है इरोजन का और डिपोजिशन का, कि बार बार इरोजन हो रहा है यानी कहीं से चीज़ें, चीज़ें कट रही हैं, फिर चीज़ें डिपॉजिट हो रही हैं, तो ये जो निरंतर एक प्रक्रिया है इसके वजह से कई सारे डिफरेंट लैंडफॉर्म जो हैं धरती की सतह पर बने हुए हैं। There are thousands of small waterfalls in the world. अब कई हज़ारों वाटरफॉल्स हैं दुनिया में, और जो हाईएस्ट वाटरफॉल है उसको हम एंजल फॉल्स कहते हैं, जो कि वेनेजुएला में है, साउथ अमेरिका में। The other waterfalls are Niagara Falls. दूसरे वाटरफॉल्स कौन कौन से हैं, जैसे कि नायग्रा फॉल्स है जो कि कनाडा और यूएसए के बॉर्डर पे है नॉर्थ अमेरिका में, और Victoria Falls on the border of Zambia and Zimbabwe in Africa. तो विक्टोरिया फॉल्स जो है वो जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बॉर्डर पे है अफ्रीका में, और जो नियाग्रा फॉल्स है वो कनाडा और यूएसए के बॉर्डर पे है। अब आपको बताना है कि नियाग्रा फॉल्स कौन से लेक पे है, यानी कौन से लेक का पानी किस लेक में बनता है। अगर आप देखेंगे, अगर आप मैप देखेंगे नॉर्थ अमेरिका का, तो आप पाएंगे कि यूएसए और मैक्सिको, सॉरी यूएसए और कनाडा के बॉर्डर पे फाइव लेक्स हैं, है ना, जिनको हम होम्स लेक भी कह सकते हैं। लास्ट में इनको एक शॉर्ट फॉर्म में होम्स लेक भी कहते हैं, या उंगली नुमा भी कहते हैं कि वो फिंगर लाइक लेक्स हैं। तो उन पांचों लेक का नाम क्या है, जैसे एक का नाम लेक सुपीरियर है, लेक ह्यूरोन है। तो ऐसा आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि पांच लेक का नाम क्या है जो कि यूएसए और कनाडा के बॉर्डर पे है, और कौन से लेक से कौन से लेक में पानी गिरता है जिससे कि नियाग्रा फॉल्स बनता है। ये दोनों सवाल के जवाब आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देंगे। नेक्स्ट आता है वर्क ऑफ अ रिवर। तो वर्क ऑफ अ रिवर हम नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेते हैं गाइस। और इसी के साथ ये वीडियो कंप्लीट होती है। अगर उसमें कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका सेशन है, कोई भी आपका फीडबैक है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.